हे दोस्तों, वेलकम बैक। तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे अगर हमें कोई closed traverse गिवन है तो हम कैसे पता करेंगे कि वो clockwise डायरेक्शन में या anticlockwise डायरेक्शन में। तो इस वीडियो में हम इस टॉपिक को क्लियर करेंगे, तो इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, क्योंकि एकदम शॉर्ट टॉपिक होगा लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। क्योंकि अगर हमें कोई closed traverse गिवन है और आपको क्वेश्चन में नहीं बताया कि वो anticlockwise डायरेक्शन में या clockwise डायरेक्शन में, तो आप उसे कैसे डिटरमाइन करोगे। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने दो एग्जाम्पल लिए, एक clockwise डायरेक्शन का traverse और एक anticlockwise डायरेक्शन का traverse, और ये दोनों ही हमारे क्या होंगे, closed traverse होंगे। तो हम फर्स्ट एग्जांपल देख लेते हैं। अगर आपको क्वेश्चन कुछ इस टाइप से गिवन है, उसमें फोर बेरिंग और बैक बेरिंग कुछ इस टाइप से गिवन है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इससे रिलेटेड हम क्या करते हैं, traverse ड्राइंग बनाते हैं। तो इसकी जो traverse ड्राइंग है उसे मैंने यहाँ पे ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है, जो कि आपको देखने मिल रही होगी। इससे रिलेटेड इसकी traverse ड्राइंग यहाँ पे बनाई हुई है। तो इस traverse ड्राइंग में देखो, जो हमारा ए की फोर बेरिंग है वो कितनी, 88 डिग्री, तो उसके हिसाब से ए की लाइन कुछ इस टाइप से गई है। फिर बी पे कितना आ रही, 152 डिग्री, तो कुछ इस टाइप से गई है। देन सी पे कितनी आ रही, 226 डिग्री, वो कुछ इस टाइप से गई है। और डी पे कितनी आ रही, 314 डिग्री, वो कुछ इस टाइप से गई है। और जो ई पे आ रही है कितनी आ रही है, 34 डिग्री एंड 10 मिनट्स, वो कुछ इस टाइप से गई हुई है। तो यहाँ पे जो हमारा traverse है उसकी डायरेक्शन क्या बनी, पहले ए टू बी इस टाइप से, बी टू सी इस टाइप से, सी टू डी इस टाइप से, डी टू ई इस टाइप से और ई से ए इस टाइप से। तो यहाँ पे जो हमारा डायरेक्शन है वो क्या हो रहा है, हमारा clockwise डायरेक्शन में जा रहा है। तो इसलिए जो हमारा traverse होगा, ये वो हमारा traverse कौन सा होगा, clockwise traverse होगा, यानी clockwise डायरेक्शन का traverse होगा। तो यहाँ पे जब भी हम इंक्लूडेड इंटीरियर एंगल कैलकुलेट करेंगे तो हमारे सब वो किस में आएंगे, पॉजिटिव आएंगे, और जो भी हमारा नेगेटिव आएगा वो क्या होगा, हमारा exterior angle in case of clockwise direction traverse. तो आपको ये बात समझ में आ गई। तो clockwise डायरेक्शन का traverse आपको कैसे पता चलेगा, इस टाइप से। अब anticlockwise traverse दिया है ये आपको कैसा पता चलेगा, वो भी आपको प्लॉटिंग की हेल्प से ही पता चलेगा। तो उसका भी मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया हुआ है, उसे भी हम समझ लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सेकंड एग्जाम्पल लिया हुआ है anticlockwise डायरेक्शन के traverse का, ये भी हमारा closed traverse ही होगा, तो उसे भी हम देख लेते हैं। तो क्वेश्चन में आपको कुछ इस टाइप का एक टेबल गिवन होगा जिसमें कुछ लाइंस गिवन होगी, उनकी फोर बेरिंग और बैक बेरिंग आपको गिवन होगी। तो उसके लिए closed traverse कैसे बनेगा वो भी हम देख लेते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे ये लाइन हमें गिवन है, यहाँ पे जो ए बी लाइन है उसकी फोर बेरिंग कितनी है, 191 डिग्री एंड 30 मिनट, वो कुछ इस टाइप से बन रही है। देन बी की बेरिंग कितनी है, 69 डिग्री एंड 30 मिनट, वो कुछ इस टाइप से। सी की 32 डिग्री एंड 15 मिनट, वो कुछ इस टाइप से। डी ई की 262 डिग्री एंड 45 मिनट, वो कुछ इस टाइप से। और ई की 230 डिग्री एंड 15, वो कुछ इस टाइप से बन रही है। तो जो हमारा traverse बन रहा है उसकी डायरेक्शन कैसी आ रही है, ए टू बी इस टाइप से, बी टू सी इस टाइप से, सी टू डी इस टाइप से, डी से ई इस टाइप से और ई से ए कुछ इस टाइप से। यानी जो हमारा traverse है वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, कुछ इस टाइप से डायरेक्शन में आ रहा है।
तो ये जो हमारा डायरेक्शन आ गया, ये कौन सा हो गया हमारा anticlockwise Direction हो गया, क्योंकि जो हमारी घड़ी है कुछ इस टाइप से आती है और यहाँ पे जो डायरेक्शन आ रहा है वो उल्टा आ रहा है, इस टाइप से आ रहा है। तो ये क्या होगा हमारा anticlockwise Direction में आ गया traverse. तो इस टाइप के traverse को हम क्या बोलेंगे, anticlockwise Direction वाला closed traverse आ गया ये। तो इस केस में जो हमारे इंक्लूडेड इंटीरियर एंगल आएंगे वो हमारे सारे क्या आएंगे, निगेटिव, और जो भी हमारा पॉजिटिव एंगल आएगा वो हमारा क्या होगा, एक्सटीरियर Included Angle. इस केस में जो मेथड मैंने बताई है उस मेथड के लिए मैंने कौन सी मेथड बताई आपको Included Angle कैलकुलेट करने की, back bearing of line minus fore bearing of line. उस टाइप से हम क्या निकालते हैं, इंक्लूडेड इंटीरियर एंगल निकालते थे। तो उस मेथड के लिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। बाकी अदर मेथड में नेगेटिव और पॉजिटिव वैल्यू चेंज हो सकती है। तो यहाँ पे जो हमारे इंक्लूडेड इंटीरियर एंगल आएंगे इन anticlockwise Direction में, तो वो सारे नेगेटिव आए, यानी वो इंटीरियर एंगल है, और अगर कोई पॉजिटिव आता है तो हमारा क्या होगा, वो एक्सटीरियर Included Angle. तो आपको समझ में आ गया कि clockwise और anticlockwise Direction हम कैसे डिटरमाइन करते हैं। तो जो हमें टेबल गिवन होगा उसे हम जो प्लॉटिंग करेंगे traverse की, उसी की हेल्प से हमें क्या मिलेगी, उनकी डायरेक्शन भी पता चलेगी। यहाँ पे इस टाइप से डायरेक्शन जा रही थी और जो फर्स्ट एग्जाम्पल था उसमें डायरेक्शन clockwise थी। तो इस टाइप से हम closed traverse की डायरेक्शन को डिटरमाइन करते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा कि अगर आपको कोई closed traverse गिवन है तो उसकी आप डायरेक्शन कैसे डिटरमाइन कर लोगे क्वेश्चन में। तो अगर ये वीडियो आपको समझ में आया है और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना जिससे उन तक भी इस रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। इसके अलावा अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल का आइकन प्रेस कर देना जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप सभी अपना ध्यान रखना। Thank you so much.